जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का Weekly Current Affairs सेशन में। 24 से लेकर 30 अक्टूबर 2022 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और पहला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, हाल ही में सेंटी मिलीनियर रिपोर्ट जारी की गई और भारत का इसमें कौन सा स्थान है? तो आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स पर भी दे सकते हैं और पूरे 40 क्वेश्चंस होंगे तो पूरे 40 प्रश्नों को ध्यान से सुनिए, बताइए आपका टोटल स्कोर कितना है। तो भारत का इसमें तीसरा स्थान है। भारत का कौन सा प्लेस है? भारत का थर्ड प्लेस है। और पहला स्थान किस देश का है? अमेरिका का है। और दूसरा स्थान है चाइना का। पहला स्थान अमेरिका, दूसरा स्थान चाइना का है और तीसरा स्थान भारत का है। ये सेंटी मिलीनियर होता क्या है? तो कोई भी व्यक्ति जिसके पास 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर हो या फिर 830 करोड़ रुपए हो निवेश करने योग्य, उस व्यक्ति को हम सेंटी मिलीनियर कहते हैं। तो भारत में 1132 करोड़पति हैं जो कि सेंटी मिलीनियर हैं। पहले स्थान पर कौन सा देश है? यूएस है। दूसरे स्थान पर चाइना है और तीसरे स्थान पर भारत है। भारत ने जर्मनी, ब्रिटेन जैसे देश को पीछे कर दिया है। देखिए 2032 तक अनुमान है कि भारत दूसरे नंबर पर पहुंच जाएगा, चाइना को पीछे छोड़ देगा। क्वेश्चन नंबर टू को डिस्कस करते हैं। हाल ही में ऋषि सुनक किस देश के अगले प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं? तो ऋषि सुनक जो है ब्रिटेन के अगले प्रधानमंत्री बने हैं। मात्र 42 साल के हैं, 42 इयर्स के हैं, सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं ब्रिटेन के। देखिए ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज है। कौन है? Anthony Albanese. New Zealand के प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा आर्डन, जेसिंडा आर्डन। देखिए यहां पर कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो। क्या नाम है इनका? Justin Trudeau. ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद होने चाहिए। प्राइम मिनिस्टर का नाम डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। ये भारतीय मूल के हैं ऋषि सुनक और ये ब्रिटेन के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। यदि आपसे पूछा जाए किस पार्टी से इनका संबंध है तो ये कंजर्वेटिव पार्टी से इनका संबंध है। ऋषि सुनक की बात करें तो ये हिंदू समुदाय के सबसे पहले ब्रिटिश पीएम हैं और भारतीय मूल के पहले ब्रिटिश पीएम हैं। देखिए दोस्तों, आप देख रहे हैं 24 से 30 अक्टूबर के Weekly Current Affairs को, तो यहां पर दो इसका ऑब्जेक्टिव है, पहला आपका रिवीजन कराना और दूसरा आपका टेस्ट लेना। टोटल 40 क्वेश्चंस आप सभी के सामने एक एक करके आएंगे। कठिनाई का मतलब असंभव नहीं है, इसका सीधा सा मतलब है आपको कड़ी मेहनत करनी होगी तभी आपको कुछ मिलेगा, और लोग मेहनत करने से ही भाग जाते हैं। मेहनत करिए, रिजल्ट आपके पास जल्द आएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में भारत और किस देश के बीच में टाइगर ट्रम्प नौसैनिक अभ्यास हुआ है? तो टाइगर ट्रम्प नौसैनिक अभ्यास किसके बीच में हुआ है? भारत और अमेरिका के बीच में हुआ है। ठीक है, टाइगर ट्रम्प, यहां पर ट्रम्प लिखा हुआ है तो आप समझ जाइए कि हम किसकी बात कर रहे हैं, अमेरिका की, क्योंकि इसके पहले राष्ट्रपति अमेरिका के ट्रंप थे। तो जापान की बात करें तो भारत और जापान के बीच में होता है जिमैक्स। ठीक है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होता है ऑसी इंडेक्स। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ऑसी इंडेक्स एक्सरसाइज होता है। इंडोनेशिया के और भारत के बीच में होता है कौन सा अभ्यास होता है, पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, तो यह है मैत्री। क्या नाम है? मैत्री। इन सभी अभ्यास को आप याद रखिएगा। यहां पर पूरी एक लिस्ट है जो कि इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेस के बारे में है। भारत और अमेरिका के बीच में वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास होता है। भारत और नेपाल के बीच में सूर्य किरण युद्ध अभ्यास होता है। भारत और फ्रांस के बीच में चार होते हैं, गरुण, वरुण, शक्ति और डेजर्ट नाइट। भारत और ब्रिटेन के बीच में होता है इंद्रधनुष। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर को डिस्कस करते हैं। चीन को पीछे छोड़कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार कौन बना है? तो भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार बना है नीदरलैंड। पहले नंबर पर अमेरिका है, दूसरे नंबर पर यूएई है और तीसरे नंबर पर है नीदरलैंड। देखिए अभी जो रिपोर्ट जारी की गई है फाइनेंशियल ईयर 23 अगस्त 2022 की, तो इसमें भारत और नीदरलैंड के बीच में जो एक्सपोर्ट मार्केट है 7.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को डिस्कस करते हैं। भारत के सबसे 100 सबसे अमीरों की फोर्ब्स सूची जारी की गई और पहला स्थान किस व्यक्ति का है? तो पहला स्थान है गौतम अडानी का। पहला स्थान किसका है? गौतम अडानी का है। ये सबसे पहले व्यक्ति हैं जिनके पास 150 बिलियन अमेरिकी डॉलर की टोटल संपत्ति है और दुनिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं एलन मस्क के बाद। देखिए पहले नंबर पे गौतम अडानी है, दूसरे नंबर पे मुकेश अंबानी है, तीसरे हैं राधा किशन दमानी। आपने बहुत जगह इनके आउटलेट देखे होंगे, डी मार्ट। चौथे नंबर पे है साइरस पूनावाला, शिव नादर और छठवें पे है सावित्री जिंदल। क्वेश्चन नंबर सिक्स को डिस्कस करते हैं। समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास सिम्बेक्स जिसे हम बोलते हैं, ये भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया जा रहा है? तो सिम्बेक्स देखिए यहां पर नाम में ही छुपा हुआ है कि किन दो देश के बीच में होता है, भारत और सिंगापुर के बीच में ये अभ्यास होता है।
भारत और सिंगापुर के बीच में। भारत और चाइना के बीच में होता है hand in hand, hand in hand Bharat और चाइना के बीच में एक्सरसाइज होता है। तो भारतीय नौसेना कहां पर यह अभ्यास कर रही है? विशाखापत्तनम में कर रही है। विशाखापत्तनम एक पोर्ट है, एक बंदरगाह है, जो कि एक प्राकृतिक बंदरगाह है और इस अभ्यास का 29 एडिशन, 29वां संस्करण हो रहा है। कब से शुरुआत हुआ है? 1994 में इस एक्सरसाइज की शुरुआत की गई है। देखिए यहाँ पर और भी लिस्ट है युद्ध अभ्यास की, जो मैंने आपको पहले भी बताई है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। यहां पर भारत और बांग्लादेश के बीच में आप याद रखिएगा संप्रीति युद्ध अभ्यास है। भारत और ब्रिटेन के बीच में तीन अभ्यास को याद रखिएगा, कोकड़ युद्ध अभ्यास, अजय वारियर और इंद्रधनुष। ये तीन अलग हैं। इसके पहले मैंने सारे अभ्यास क्वेश्चन नंबर थर्ड पे था, उस पे मैंने डिस्कस किए हैं। Question number seven, very very important question. हाल ही में जॉर्जिया मेलोनी ने किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में हाल ही में शपथ लिया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इटली, इसका सही उत्तर क्या होगा? इटली के प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने हाल ही में शपथ लिया है। ठीक है, देखिए दोस्तों, इटली की प्रधानमंत्री बनी है जॉर्जिया मेलोनी। कब बनी है? 22 अक्टूबर 2022 को बनी है। यदि आपसे पूछा जाए किस नंबर की प्रधानमंत्री हैं, तो 31 नंबर की प्रधानमंत्री हैं। इनकी पार्टी का नाम क्या है? Brothers of Italy. किनके स्थान पर बनी है? मारियो ड्रैगी का स्थान इन्होंने लिया है। देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न, इसरो ने हाल ही में वनवेब कंपनी के कितने उपग्रह को लॉन्च किया है? तो इसरो ने वनवेब कंपनी के 36 सैटेलाइट को लॉन्च किया है। तो 36 सैटेलाइट को लॉन्च किया है। वनवेब कंपनी कहाँ की कंपनी है? लंदन की कंपनी है। और ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है, संचार उपग्रह को लॉन्च किया गया है, जिसका काम होगा कम्युनिकेशन को सेटअप करना। इसरो ने कब किया है? 23 अक्टूबर को किया है। कहां से किया है? श्रीहरिकोटा से किया है। किसकी मदद से किया है? L V M three M two launch vehicle mark three की मदद से किया है। 36 कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च किया है और ये L V M three rocket का सबसे पहला कमर्शियल लॉन्च था। देखिए 1975 की बात है, जब भारत का आर्यभट्ट सैटेलाइट लॉन्च किया गया था रशिया की मदद से, तो उस समय भारत के पास खुद का लॉन्चिंग व्हीकल नहीं था। आज ये कंडीशन है कि भारत विभिन्न देशों के सैटेलाइट्स को लॉन्च करता है। भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की जो स्पेस टेक्नोलॉजी है वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो गई है। इस वजह से हमें इसका फर्क देखने को मिल रहा है।
वन वेब क्या है? तो वन वेब एक प्रकार की निजी उपग्रह संचार कंपनी है जो कि लंदन में है, इंग्लैंड में है। इसका काम होता है इंटरनेट कनेक्टिविटी देना, इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रदान करना। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन आप सभी के सामने आ गया। राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट के लाइसेंस किस मंत्रालय के द्वारा रद्द कर दिए गए हैं? तो गृह मंत्रालय ने हाल ही में यह फैसला किया है कि राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट के लाइसेंस को इन्होंने रद्द कर दिया है। देखिए, इनमें अनियमितता पाई गई, ये नहीं पता चल रहा था कि पैसे कहाँ से आ रहे हैं, ना ही प्रॉपर टैक्स दिख रहा था। इस वजह से इन दोनों फाउंडेशन की लाइसेंस को रद्द कर दिया गया है। मैं आपको बता दूं, इसकी अभी जो चेयरमैन है सोनिया गांधी हैं। दोनों गैर सरकारी संगठनों की प्रमुख कौन है? कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी हैं। और इरेगुलरिटी पाई गई थी, इस वजह से मंत्रालय ने हाल ही में रद्द किया है। राजीव गांधी फाउंडेशन की स्थापना 1991 में हुई है। राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट की स्थापना 2002 में हुई है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 को डिस्कस करेंगे। बेस्तु वर्ष नाम का नव वर्ष किस राज्य में मनाया जाता है? तो बेस्तु नाम का जो नव वर्ष है गुजरात राज्य में मनाया जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखिए फेस्टिवल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। कब मनाया गया? 26 अक्टूबर को मनाया गया। तो बेस्तु जो वर्ष है नया साल के उपलक्ष्य के रूप में मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि गुजरात में नया साल बेस्तु वर्ष से स्टार्ट होता है। पांच दिन का दिवाली समारोह के हिस्से के रूप में ये मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 11 आ गया। धुंधी तट और कदमत तट, ये जो नीले समुद्र तट है इनको सूची में शामिल किया गया, ये कहां पर स्थित है? तो ये जो दोनों कोस्ट हैं ये कहां पर हैं? लक्षद्वीप पे हैं, लक्षद्वीप आइलैंड पे हैं। अब देखिए लक्षद्वीप कहां पर है, तो यहां देखिए आप, ये अंडमान निकोबार है जो कि बंगाल की खाड़ी पर है, ये भारत का प्रायद्वीपीय हिस्सा है, ये है यहाँ पे लक्षद्वीप। तो ये दोनों जो कोस्ट है कहां पर है? ये दोनों तट जो हैं लक्षद्वीप पर हैं। अब टोटल 12 ऐसे भारत में तट हो गए हैं जिन्हें क्या मिल गया? ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है। और इन दोनों समुद्र तट को फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंट एजुकेशन के द्वारा 33 स्टैंडर्ड को पूरा किया है, इसलिए ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है। देखिए ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट के लिए आपको ये क्राइटेरिया पूरा करना चाहिए। कोई भी तट अगर उसकी वाटर क्वालिटी अच्छी है, अगर उसका एनवायरमेंटल मैनेजमेंट अच्छा है, अगर वहां पर सेफ्टी और सर्विसेज हैं, अगर वहां पर एनवायरमेंटल एजुकेशन और इंफॉर्मेशन दी जा रही है, अगर ये क्राइटेरिया फुलफिल करता है तो उस कोस्ट को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिल जाता है।
ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये प्रश्न आना ही आना है। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन फिजी में आयोजित किया जाएगा। 1975 में पहला सम्मेलन हुआ था, नागपुर में हुआ था। कहां पर हुआ था? नागपुर में हुआ था बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन। हिंदी को पूरी दुनिया तक पहुंचाने, हिंदी को पूरी दुनिया तक ले जाने और इसके प्रचार प्रसार को बढ़ाने के लिए हिंदी सम्मेलन किया जाता है। अगले वर्ष 15 से 17 फरवरी के बीच में होगा। देखिए, पहला सम्मेलन कब हुआ था? 1975 नागपुर में, दूसरा 1976 पोर्ट लुइस मॉरिशस में हुआ था। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पीडीएफ भी आपको मिल जाती है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इन सभी इंपॉर्टेंट सम्मेलन का, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको बेसिकली लास्ट तीन को तो याद रखना है। 2023 का फिजी में होगा, इसके पहले 2018 में मॉरिशस में हुआ था पोर्ट लुइस में, और 2015 का भोपाल में हुआ था, मध्य प्रदेश में हुआ था, भारत में। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। ये राष्ट्रीय हिंदी दिवस है 14 सितंबर। क्यों मनाया जाता है 14 सितंबर को? क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिंदी को देश की राजभाषा के रूप में अपनाया था। क्वेश्चन नंबर 13, देश के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, इसका उद्घाटन मुंबई में किया गया है। कहां पर किया गया है? मुंबई में। इसकी मदद से क्या किया जाएगा? जो गर्भवती महिलाएं हैं, जो प्रवासी गर्भवती महिलाएं हैं, जो दूसरे राज्य से महाराष्ट्र राज्य में आती हैं, या फिर स्तनपान कराने वाली जो माताएं हैं और बच्चों के बारे में जानकारी प्राप्त की जाएगी और उनकी मदद पहुंचाने के लिए उनके लिए स्कीम्स लॉन्च किए जाएंगे, डाटा इकट्ठा किया जाएगा, उनकी मदद की जाएगी। क्वेश्चन नंबर 14, शी जिनपिंग किस देश के रिकॉर्ड तीसरी बार प्रेसिडेंट बने हैं? तो शी जिनपिंग तीसरी बार प्रेसिडेंट बने हैं चाइना के। कहाँ के प्रेसिडेंट बने हैं? चाइना के। यदि आपसे पूछा जाए कि कौन सी पार्टी के महासचिव हैं, तो ये कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव हैं। शी जिनपिंग चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के सातवीं बार महासचिव बने हैं। मैं आपको बता दूं कि यहां पर केवल सिंगल पार्टी ही चलता है। हमारे यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम है, चाइना में सिंगल पार्टी चलता है, वहां पर केवल कम्युनिस्ट पार्टी है और वहीं का जो महासचिव होता है वो वहां का राष्ट्रपति बनता है।
चलिए, International Federation of Film Critics के द्वारा अब तक की सबसे बेस्ट भारतीय फिल्में किसे घोषित किया गया है? तो International Federation of Film Critics के द्वारा पाथेर पंचाली को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। बेस्ट फिल्म घोषित की गई है International Federation of Film Critics के द्वारा। मैं आपको बता दूं, पाथेर पंचाली फिल्म सत्यजीत रे के द्वारा निर्देशित की गई और ये बंगाली उपन्यास पर आधारित है जिसका नाम है पाथेर पंचाली और इसके लेखक हैं विभूति भूषण बंदोपाध्याय। यहां पर मैं आपको बता दूं International Federation of Film Critics के बारे में, इसकी स्थापना कब हुई है? 1930 में इसकी स्थापना की गई है और बेल्जियम के ब्रुसेल्स में इसकी स्थापना हुई है। इसका हेडक्वार्टर जर्मनी के म्यूनिख में है और प्रेजेंट में इसके अध्यक्ष हैं एलिन तस्सियान। विलय दिवस जम्मू कश्मीर का कब मनाया गया? तो विलय दिवस कब मनाया गया? महत्वपूर्ण प्रश्न है। 26 अक्टूबर को मनाया गया विलय दिवस। 21 अक्टूबर को मनाया जाता है पुलिस कॉमोरेशन डे, पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है 21 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर को यूएन डे मनाया जाता है। 27 अक्टूबर को इन्फेंट्री डे मनाया जाता है, पैदल सेना दिवस मनाया जाता है, इन्फेंट्री डे मनाया जाता है। देखिए, जम्मू कश्मीर में हर साल 26 अक्टूबर को विलय दिवस मनाया जाता है क्योंकि 26 अक्टूबर 1946 47 को महाराजा हरि सिंह के द्वारा इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन विलय के दस्तावेज पर हस्ताक्षर किया गया था और जो जम्मू कश्मीर था वो भारत का हिस्सा बना था। 2020 में पहली बार जम्मू कश्मीर में सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की गई थी इसी दिन। 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर पूरी तरीके से भारत का हिस्सा हो गया था और ये यूटी बना, केंद्र शासित प्रदेश बना। यहां से 370 अनुच्छेद हटा दिया गया। दुनिया का दसवां सबसे बिजिएस्ट हवाई अड्डा कौन सा है? तो दुनिया का सबसे बिजिएस्ट हवाई अड्डा ये है Indira Gandhi International Airport New Delhi में। कहां पर है? आईजीआई एयरपोर्ट न्यू दिल्ली दुनिया का दसवां सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डा घोषित किया गया है। 2019 में ये 14 स्थान पर था। अब सवाल ये उठता है कि रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? Aviation analytics firm official airline के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया। सबसे पहले नंबर पर है एटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और दूसरे नंबर पर है संयुक्त अरब अमीरात का दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। यहां पर तीन और नाम दिए गए हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसकी पीडीएफ आपके पास तो मिल जाएगी।
किस देश को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से हटाया गया है? तो किस देश को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से हटाया गया है? पाकिस्तान बहुत दिन सालों के बाद एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर हो गया है, लेकिन म्यांमार को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है। देखिए ये ग्रे लिस्ट होती क्या है, तो एफएटीएफ है क्या, इसे हम बोलते हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का काम होता है कि उनके ऊपर प्रतिबंध लगाना, उनको उस लिस्ट में शामिल करना जो आतंकवाद को, टेररिज्म को प्रमोट करते हैं, उनको फाइनेंशियल एड देते हैं। तो पाकिस्तान आतंकवाद को बढ़ावा देता था, इसलिए उसको शामिल किया गया था। अब अभी सुधार कर रहा है, इसलिए उसको बाहर कर दिया गया है। 1989 में एफएटीएफ की स्थापना हुई थी। 2010 में भारत इसका सदस्य बना था और टी राजा कुमार प्रेजेंट में इसके चेयरमैन है। पाकिस्तान आतंकवाद विरोधी financing and anti money laundering में कमी देखने को मिली है और 2018 से एफएटीएफ की ग्रे सूची में था, अब इसे हटाया गया है। म्यांमार को ब्लैकलिस्ट किया गया है, म्यांमार, ईरान और उत्तर कोरिया को प्रेजेंट में। अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में अमन सहरावत ने कौन सा मेडल जीता है? तो विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में अमन सहरावत ने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है। तो भारत के पहले पहलवान है जिन्होंने अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है। ये कब से कब तक चला चैंपियनशिप? 17 से 23 अक्टूबर 2022 में। कहां पर हुआ है? स्पेन के पोंटेवेद्रा में इसका आयोजन हुआ है। हाल ही में सितरंग चक्रवात देखने को मिला है, तो कहां पर सितरंग चक्रवात देखने को मिला? तो सितरंग चक्रवात बंगाल की खाड़ी में बना है। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट है। तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार सितरंग जो है 2018 के बाद बंगाल की खाड़ी में बनने वाला पहला साइक्लोन है और इसका नाम सितरंग किस देश ने दिया है? थाईलैंड ने इसका नाम दिया है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि दुनिया के अलग-अलग कोनों में साइक्लोन को किन-किन नाम से जाना जाता है। जैसे कैरेबियन सी में इसे हरिकेन बोला जाता है, चाइना की रीजन में इसे टाइफून बोला जाता है, हिंद महासागर में इसे ट्रॉपिकल साइक्लोन बोला जाता है और जापान में इसे टाइफू बोला जाता है। नदर्न ऑस्ट्रेलिया का रीजन है, वहां पे विली विली बोला जाता है। फिलीपींस में बगुइयो बोला जाता है और अमेरिका में हरिकेन और टॉर्नेडो दोनों नाम से जाना जाता है। हाल ही में किस देश ने इजराइल की राजधानी को यरूशलेम मानने की मान्यता को वापस ले लिया है? तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने कहा है कि इजराइल की जो कैपिटल यरूशलेम है ये नहीं होगी इसकी कैपिटल।
तो इजराइल के दिसंबर 2018 में प्रधानमंत्री कौन थे? इजराइल, ऑस्ट्रेलिया के स्कॉट मॉरिसन थे। तो उन्होंने मान्यता दी थी कि यरूशलेम जो है इजराइल की राजधानी होगी, लेकिन प्रेजेंट में प्रधानमंत्री हैं एंथोनी अल्बनीज और इनकी सरकार ने इजराइल की कैपिटल जो यरूशलेम है उसको मान्यता देने से मना कर दिया है और उन्होंने कहा है कि इसकी कैपिटल तेल अवीव होगी। तेल अवीव को राजधानी के रूप में फिर से मान्यता देने पर सहमति व्यक्त की है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। हाल ही में 27वां जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहां पर हुआ होगा या फिर होगा? तो कहां पर होगा? 27वां जलवायु सम्मेलन इजिप्ट में होगा, मिस्र में होगा। 26वां कहां पर हुआ था? ये हुआ था स्कॉटलैंड में हुआ था, ग्लासगो में हुआ था। कहां पर हुआ था? स्कॉटलैंड ग्लासगो में हुआ था। और सबसे पहला जर्मनी में हुआ था। तो 27वां परिवर जलवायु परिवर्तन सम्मेलन अगले महीने 6 से 18 तारीख के बीच में होगा। और पहला जो हुआ था जर्मनी में हुआ था 1995 बर्लिन में। और आलोक शर्मा इसके प्रेसिडेंट थे जो लास्ट कॉप 26 हुआ है, ये आपको याद रखना है। अब ये कॉप 26, कॉप 27, इसका मकसद क्या है? हमारे ओजोन लेयर का जो डिप्लेशन हो रहा है उसको रोकना, पर्यावरण में जो प्रदूषण उसको कम करना, उत्सर्जन को कम करना, जो क्लाइमेट में चेंज आ रहा है उसको धीरे धीरे कम करना। चलिए, यूपी के धर्मशाला बाजार चौक का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया गया है? तो धर्मशाला बाजार चौक का नाम किसके नाम पर रखा गया है? गुरु नानक देव जी के नाम पर। गुरु नानक देव जी के नाम पर यह चौक का नाम रख दिया गया है। देखिए यहाँ पे भगत सिंह लिखा हुआ है, तो मैंने आपको कुछ दिन पहले एक इंपॉर्टेंट Current Affairs पढ़ाया था। चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम बदलकर भगत सिंह जी के नाम पर रख दिया गया है। तो ये काम किसने किया है? यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने किया है। क्वेश्चन नंबर 25, दिए जलाओ पटाखे नहीं, इस अभियान को कहां पर शुरू किया गया है? तो दिए जलाओ पटाखे नहीं, ये अभियान दिल्ली में शुरू किया गया है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि दिल्ली में बहुत ज्यादा प्रदूषण है और पटाखे की वजह से ध्वनि प्रदूषण और जो वातावरण में प्रदूषण है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इस वजह से प्रतिबंधित किया गया है, इस अभियान को स्टार्ट किया गया है। 1 जनवरी 2023 तक सभी तरह के पटाखों का स्टोरेज, इसकी बिक्री और इसके इस्तेमाल पर रोक लगा दी गई है।
हाल ही में पीएम मोदी जी ने किस राज्य में पीएम आवास योजना के तहत, लेकिन मैं यहां पर ग्रामीण बोल रहा हूं, चार दशमलव इक्यावन लाख से अधिक परिवारों को घर सौंपा है? तो मध्य प्रदेश में पीएम आवास योजना ग्रामीण के तहत चार दशमलव इक्यावन लाख से अधिक परिवारों को घर सौंपा है मध्य प्रदेश में। ये इसमें क्या हुआ है, उनतीस लाख मकानों का निर्माण कार्य करीब लगभग पैंतीस हजार करोड़ से अधिक की लागत से पूरा गया, पूरा किया जा चुका है। अब तक अड़तीस लाख मकान स्वीकृत किए जा चुके हैं। यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी दोनों को समझाता हूं। पहले प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का नाम था इंदिरा आवास योजना और इसकी शुरुआत 20 नवंबर 2016 को हुई है। और ये जो है प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, इसकी शुरुआत 2015 में हुई है। तो शहरी का मतलब है शहर में गरीबों को घर देना, जिनके पास घर नहीं है, जो बेघर हैं। ग्रामीण का मतलब है जो गांव के क्षेत्र हैं वहां पर उन गरीबों को घर देना। अमेरिकी मुद्रा पर प्रदर्शित होने वाली पहली एशियाई अमेरिकी कौन बनी है? तो पहली एशियाई अमेरिकी बनी है अन्ना मे वोंग। अमेरिकी मुद्रा पर प्रदर्शित होने वाली पहली एशियाई अमेरिकी अन्ना मे वोंग बनी है। हॉलीवुड में चीनी अमेरिकी फिल्म स्टार रह चुकी हैं अन्ना मे वोंग। इनके नाम से क्वार्टर डॉलर कॉइन जारी किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 28, हाल ही में पिनाकी चौधरी का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? जल्दी से कमेंट बॉक्स पर उत्तर दीजिए। तो पिनाकी चौधरी का संबंध फिल्म निर्देशक, यानी ये फिल्म निर्देशक थे, फिल्म डायरेक्टर थे, अभी हमारे बीच में नहीं रहे। बंगाली फिल्म निर्देशक थे और राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करता थे पिनाकी चौधरी। इनका 82 इयर्स की उम्र में निधन हुआ है। हाल ही में हुए निधन को डिस्कस करते हैं। हाल ही में सपा के संस्थापक और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री का निधन हुआ। इनका नाम है मुलायम सिंह यादव। मुलायम सिंह यादव। सुजलान एनर्जी के चेयरमैन, इनका निधन हुआ, इनका नाम है तुलसी तांती। क्या नाम है? तुलसी तांती नाम है। पूर्व भारतीय टेनिस खिलाड़ी का निधन हुआ, इनका क्या नाम है? नरेश कुमार नाम है। क्या नाम है इनका? नरेश कुमार। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। किस देश की महिला क्रिकेटरों को पुरुष क्रिकेटर के बराबर फीस की घोषणा की गई है? तो अच्छी पहल है, हालांकि इसमें बहुत सारी खामियां हैं। जो इनका अनुबंध है उसमें एक साल का एक एग्रीमेंट होता है, उसकी फीस में देखा जाए तो महिलाओं को कम पैसा मिल रहा है, पर पर मैच फीस जो है उसको बराबर कर दिया गया है। जो एक साल का एग्रीमेंट होता है तो एग्रीमेंट में पैसा कम मिल रहा है महिला क्रिकेटरों को, बट पर मैच फीस बढ़ा दी गई है। बीसीसीआई के सचिव कौन है? जय शाह। इन्होंने घोषणा की है कि महिला क्रिकेटर खिलाड़ियों को पुरुष क्रिकेट खिलाड़ियों के बराबर फीस मिलेगी। अब देखिए, पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे टेस्ट मैच के लिए, ओडीआई मैच के लिए छह लाख रुपए और टी ट्वेंटी मैच के लिए तीन लाख रुपए फीस दी जाएगी। बीसीसीआई के बारे में मैं आपको सारी महत्वपूर्ण पॉइंट समझा देता हूं। बीसीसीआई की स्थापना 1928 में हुई है। अभी हाल ही में इसके अध्यक्ष बने हैं रोजर बिन्नी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। इसके सचिव हैं जय शाह। उपाध्यक्ष कौन है? राजीव शुक्ला हैं। आईपीएल के हाल ही में नए अध्यक्ष बनाए गए हैं अरुण धूमल। आज का आखिरी प्रश्न है, ट्विटर पर किसका पूरी तरीके से अधिग्रहण हो गया है? तो ट्विटर पर पूरी तरीके से अधिग्रहण एलन मस्क ने कर लिया है। हाल ही में इन्होंने ट्विटर के सीईओ पराग अग्रवाल को हटा दिया है इनकी जगह से, और एलन मस्क जो है पूरी तरीके से ट्विटर पर इन्होंने कब्जा कर लिया है। अब खरीदा, कब्जा क्या किया है, पूरी तरीके से इन्होंने क्या किया है, अधिग्रहण किया है। तो यहां पर मैं आपको बता दूं, ट्विटर के नए मालिक एलन मस्क बन गए हैं। अब केवल सीईओ को नहीं हटाया है, इसके साथ दो और ऑफिसर्स को हटाया है, chief financial officer Ned Segal और legal affairs and policy chief Vijaya Gadde को बर्खास्त कर दिया गया है। ट्विटर कंपनी की बात करते हैं तो 2006 में इसकी स्थापना हुई है। इसके चार संस्थापक हैं। पहले हैं इवांस विलियम्स, दूसरे हैं जैक डॉर्सी, तीसरे हैं नूह ग्लास और चौथा है चौथे व्यक्ति बिज स्टोन। और इसका मुख्यालय कहां पर है? सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है। चलिए दोस्तों, अब आप सभी का टेस्ट होगा। Weekly Current Affairs तो आपने पढ़ा है, थर्टी क्वेश्चंस में अपने मार्क्स भी बताइएगा, दस क्वेश्चन में भी आपको मार्क्स बताने हैं। टाइगर ट्रंप युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच में हुआ है? तो मैंने आपको पढ़ाया है, दस में दस नंबर चाहिए, भारत और अमेरिका के बीच में हुआ है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है बताइए? तो हिंदी दिवस हर साल राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। शिवराजपुर समुद्र तट कहां पर स्थित है? ये कहां पर है? गुजरात में। टोटल बारह तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है। बीसीसीआई के हाल ही में अध्यक्ष बनाए गए, इनका क्या नाम है? ये हैं रोजर बिन्नी। किनके स्थान पर आए हैं? सौरभ गांगुली जी के स्थान पर आए हैं। भारत के निर्यात बाजार में किसका पहला स्थान है? तो भारत के एक्सपोर्ट मार्केट में सबसे पहला स्थान अमेरिका का है।
एम्स्टर्डम किस देश की कैपिटल है? एम्स्टर्डम किस देश की कैपिटल है? नीदरलैंड की राजधानी है एम्स्टर्डम। वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? तो वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच में होता है। सूर्य किरण युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, कई बार पूछा गया। तो यह होता है भारत और नेपाल के बीच में। ऋषि सुनक किस देश के प्राइम मिनिस्टर हो गए हैं? तो ऋषि सुनक किस देश के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं? ब्रिटेन के हाल ही में प्रधानमंत्री बन गए हैं। ऋषि सुनक का संबंध किस पार्टी से है? तो इनका संबंध कंजर्वेटिव पार्टी से है। ये सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। बताइए दस में दस आए कि नहीं? आज का सवाल आप सभी के लिए, बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन किस देश में आयोजित होगा? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। आपको सेशन कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और आपको मैं गुड न्यूज़ दे दूं कि मैं मैराथन क्लास लेकर के आ रहा हूं, आप लोगों के सामने मैराथन क्लास लेकर के आ रहा हूं। साथ में सिक्स मंथ्स के Current Affairs को भी लाऊंगा। अब हर महीने आपको मैराथन क्लास मिलेगी। आप लोगों ने मैराथन क्लास को बहुत प्यार दिया, इसके लिए दिल से शुक्रिया। Daily Current Affairs को भी आप लोगों ने इतना ज़्यादा सराहा और इसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों मिलते हैं फिर कल इसी ऊर्जा इसी जोश के साथ। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो हर एक व्यक्ति केवल एक ही अपने किसी दोस्त को शेयर करे ताकि वो भी इस Current Affairs का फायदा उठा सके। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।